हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। APS new teacher recruitment 2024 तीन नए आर्मी पब्लिक स्कूल से vacancy के विज्ञापन जारी किया गया है। रेगुलर यानी PERMANENT POST पर यह vacancy आई है सभी सब्जेक्ट्स की। APS जयपुर से यह vacancy है, APS Alwar and APS Kota. इन तीनों से पहले कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy आई थी, वो भी आप लोगों को मैंने चैनल के माध्यम से बताई थी। तो इस वक्त हम बात करेंगे केवल परमानेंट vacancy की। तो चलिए देख लेते हैं क्वालिफिकेशन, एज, सैलरी, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, last date क्या रहेगी, ये सारी चीज़ें हम वीडियो में देखने वाले हैं। काफ़ी जो है अच्छी vacancy है, ये समझिए आप लोगों के लिए गोल्डन चांस है कि आर्मी पब्लिक स्कूल में रेगुलर और PERMANENT POST पर vacancy आ रही है। तो सबसे पहले जो है आर्मी पब्लिक स्कूल जयपुर की मेन वेबसाइट पर आना है और यहाँ पर करियर सेक्शन में एडवर्टीजमेंट लिखा हुआ है, इसको क्लिक करेंगे, ये पेज आपके सामने होगा। Army public school Jaipur military station Jaipur, army public school Jaipur Alwar and Kota, ये क्लस्टर 30 बुला रहे हैं इसको। Invites application for vacancies of regular teaching staff from aspiring candidate for PGT, TGT and PRT। फिर से बता दूं, इससे पहले कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy आई थी इन्हीं स्कूलों से, ठीक है। और अभी और भी vacancy आएगी क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट बेस पर जो vacancy आई थी उनके अभी इंटरव्यू नहीं हुए हैं और पोस्ट खाली रह जाएँगी। उसके बाद जो है PERMANENT vacancy आएगी, जैसे अभी पीजीटी की आई है, उसके बाद जो है पीआरटी टीजीटी की भी आएगी। तो आप वेट करिएगा, रेगुलर बने रहें चैनल पर। APS जयपुर में किस पोस्ट की फिलहाल vacancy निकाली गई है? PGT English, physics and biology की। APS अलवर में पीजीटी में maths, physics, biology, history, physical education, accountancy, business studies and economics. उसके बाद APS कोटा में पीजीटी इकोनॉमिक्स एंड हिस्ट्री की है एक एक पोस्ट। पीआरटी के लिए स्पेशल एजुकेटर की एक है, फिजिकल एजुकेशन की एक है। ये नहीं समझना है कि एक ही जो है वो vacancy है, ठीक है, क्योंकि वो कैंडिडेट आप ही जो है वो हो सकते हो। एग्जाम नहीं होगा, केवल इंटरव्यू ही रहेगा। बिल्कुल नहीं सोचना है कि हमने जो है हिंदी मीडियम से पढ़ाई की है तो हम यहाँ पर जो है नहीं पढ़ा सकते। आपको यहाँ पर पढ़ाना इंग्लिश में ही होगा, बट आप किस मीडियम से पढ़े हैं, हिंदी मीडियम से या इंग्लिश मीडियम से, ये मैटर नहीं करता, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी जो है वो घबराएँ नहीं। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं हिंदी मीडियम में पढ़ने के बावजूद जो है उनकी इंग्लिश काफ़ी अच्छी होती है। केंद्रीय विद्यालय में जो है वो आप इंग्लिश हिंदी बाइलिंगुअल लैंग्वेज चलती है, बट यहाँ पर जो है आप लोगों को इंग्लिश में ही पढ़ाना होगा। क्वालिफिकेशन, एलिजिबिलिटी, एज, ये सारी चीज़ें चेक करने के लिए आप लोगों को तीनों स्कूल की, चाहे जयपुर के लिए अप्लाई करें, अलवर के लिए, कोटा के लिए, जयपुर की मेन वेबसाइट पर ही आप लोगों को चेक करना पड़ेगा, ठीक है।
तो यहाँ पर जो है इकतीस जनवरी 2024 तीनों स्कूलों के लिए last date रहेगी। एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को मैं दिखा देती हूँ, आर्मी पब्लिक स्कूल जयपुर का, ये आप लोगों को मेन वेबसाइट पर मिलेगा और इसी के नीचे आप लोगों को क्वालिफिकेशन, एज, ये सारी चीज़ें चेक करने को मिल जाएंगी। यहाँ लिखा है please download and print the application form. Application form download करना है और जिस स्कूल के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जो क्लस्टर थर्टी मैंने आपको अभी बताया तीनों स्कूलों के नाम, उस स्कूल का ही नाम लिखेंगे और अपना जो है पर्सनल डेटा वगैरह सारी चीज़ें फिल करनी है ब्लॉक कैपिटल में, ठीक है। उसके बाद जो है आप लोगों को अपनी एक फ़ोटो लगानी है, coloured passport size photo. Next क्या करना है, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी लेनी है, वो आपको रखनी है और पोस्ट कर देनी है। जिस स्कूल के लिए अप्लाई अप्लाई करना चाहते हैं उसी स्कूल का नाम लिखना है और पोस्ट का नाम लिखना है आप लोगों को एनवलप यानी लिफाफे के ऊपर। सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट आप लोगों को स्कूल के नाम का बनवाना है, बैंक में चल, चले जाएंगे आप। अब देख लेते हैं हम यहाँ पर क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन के लिए मैंने आपको बताया कि जयपुर की मेन वेबसाइट पर आप लोगों को तीनों स्कूलों के लिए जो है क्वालिफिकेशन चेक करने को मिलेगी। यहाँ पर देखिए, अगर आप पीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड आपका पीजी में भी आपके 50 परसेंट होने चाहिए और बीएड में भी 50 परसेंट होने चाहिए। कोई अनुभव नहीं चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। जिनके पास अनुभव नहीं है, बिल्कुल फ्रेश कैंडिडेट हैं, तो 40 वर्ष तक के कैंडिडेट अप्लाई करेंगे और जिनके पास अनुभव है तो 57 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, ठीक है। अभी जो है यहाँ पर आर्मी पब्लिक स्कूल में जाने के लिए जिस तरीके से केंद्रीय विद्यालय के लिए आप लोगों को सी टेट पास करना होता है और आपके पास हाथ में मार्कशीट होती है, उसी तरीके से आर्मी पब्लिक स्कूल में जाने के लिए जो है एक स्कोर कार्ड मिलता है आप लोगों को एक एग्ज़ाम पास करने के बाद। बहुत ही सरल एग्ज़ाम होता है, ज़्यादा कठिन नहीं होता है। अभी हाल ही में जो है एग्ज़ाम हुआ था, अगर आपने नहीं दिया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है passing the online screening test is henceforth not mandatory, यानी कि आवश्यक नहीं है, ज़रूरी नहीं है। इंटरव्यू आप लोगों को बिल्कुल देने दिया जाएगा, आपके पास स्कोर कार्ड नहीं है तो भी। लेकिन एक कंडीशन ये है कि आप लोगों को दो साल के अंदर, यानी आपकी ज्वाइनिंग भी हो जाती है रेगुलर पोस्ट पर, तो आप लोगों को दो सालों के अंदर जो है इस एग्ज़ाम को पास कर लेना है। और ये बहुत ही सरल रहेगा क्योंकि आपके जो है आसपास टीचर्स होंगे जो कि इस एग्ज़ाम को देकर आए होंगे, तो आपके लिए और भी आसान हो जाएगा कि किस टाइप के जो है क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। और बाकी जो है पीआरटी के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर बीटीसी वाले, डीएलएड वाले, बीएसटीसी वाले बिल्कुल अप्लाई कर पाएंगे। साथ में सी टेट paper वन आपका क्वालिफाई होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्लियर हुआ। नेक्स्ट जो है APS कोटा की अगर मेन वेबसाइट पर आप आएंगे, यहाँ पर करियर सेक्शन है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है एप्लीकेशन फॉर्म के लिए। क्वालिफिकेशन यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं, बट मैंने आप लोगों को जो जयपुर की मेन वेबसाइट पर तीनों स्कूलों के लिए दिया है वो मैंने आपको दिखा दी, ठीक है। तो ये C S B application two thousand twenty four, इस तरीके से आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म जो है मिलेगा। ये आपका रहा कोटा के लिए, ठीक है।
अब कोटा की मेन वेबसाइट पर, APS कोटा की मेन वेबसाइट पर भी यही वाला एडवर्टीजमेंट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं सोचना है कि मैंने आप लोगों को एक ही जगह से पूरा एडवर्टीजमेंट दिखा दिया। इसके अलावा जो है क्वालिफिकेशन दोबारा से जो है वो आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए, रेगुलर बेस पर ये vacancy है, परमानेंट vacancy है, ठीक है। ये हटाते नहीं है, ऐसा नहीं सोचना है, कई बार कैंडिडेट ये सोच लेते हैं। पीआरटी के लिए जो है स्पेशल एजुकेटर के लिए आप देखें, ग्रेजुएशन के साथ में बीएड स्पेशल एजुकेशन में या फिर बीएड जनरल में अगर किया है तो एक साल का जो है स्पेशल एजुकेशन में डिप्लोमा चाहिए, ठीक है। फिजिकल एजुकेशन के लिए bachelor degree with physical education as an elective subject with 50% marks. बाकी सारी चीज़ें वही हैं, ठीक है। उसके बाद APS अलवर के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपको थोड़ा सा नीचे आना है होम पेज पर, और ये देखिए यहाँ पर है। इससे पहले जो है जो मैंने आप लोगों को vacancy दिखाई थी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy थी। बहुत सारे कैंडिडेट ये कह रहे थे कि अभी यहाँ पर तो रेगुलर बेस पर vacancy आई ही नहीं है। तो जब vacancy आ जाती है तभी मैं जो है सूचना आप लोगों तक पहुँचा पाती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो है यही एडवर्टीजमेंट है जो कि मैंने आप लोगों को जयपुर की मेन वेबसाइट पर दिखा दिया था। तो यहाँ पर जो है group D, advertisement for group D के लिए भी जो है vacancy है, जैसे हम आ, माली है और चपरासी है, ठीक है, इस टाइप से। क्वालिफिकेशन के लिए आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा। ये रहा अलवर के लिए। तो इसे आप लोगों को क्या करना है, डाउनलोड करना है, फिल करना है और स्कूल के एड्रेस पर भेज देना है, ठीक है। स्कूल का एड्रेस जो है वो आप लोगों को क्या लिखना है, तो जैसे आर्मी पब्लिक स्कूल जयपुर, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये आप लिख देंगे, ठीक है। बस इतना सही करना है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.